नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का Bihar अड्डा में। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और पाँच बजे की प्रतीक्षा में प्रतीक्षारत होंगे। तो मैं आ गई हूँ, पाँच बज गए हैं और हमारी क्लास के शुरू होने का समय भी हो ही चला है, हो ही गया है। तो एक बार सभी बच्चे ज़ोरदार तरीके से सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चों को सेशन का पता चल जाए। और साथ ही हम शुरू करेंगे आज आ, मैथिली स्टेशन। सुबह वाली क्लास हुई थी मैथिली, आपको शायद पता नहीं होगा। सुबह वाली क्लास सुबह के समय पर ही हुई थी, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर हुई थी। और आप लोगों के लिए बहुत ख़ास चीज़ मैं लेकर के आ रही हूँ कल। आप वेट में थे नहीं तो आपने शायद देखा नहीं होगा ध्यान से, लेकिन नौ बजकर पंद्रह मिनट पर क्लास हुई थी और कल की जो क्लास होने वाली है वो बहुत ख़ास है। बिल्कुल चली थी लक्ष्मण, आज सुबह की क्लास हुई थी, बिल्कुल हुई थी। Good evening Antu, good evening सभी बच्चों को, गुड इवनिंग जितने भी साथी हमारे हमसे जुड़ चुके हैं उनको सभी को गुड इवनिंग। और अंत में एक बहुत बेहतरीन सी बात मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। मराठी ग्रंथ है भातखंडे संगीत शास्त्र, उसी से कुछ नोटेशंस लिए गए हैं। आ, हिंदी नहीं, हिंदी देखिए हिंदी ही निकल रहा है। संगीत के इतिहास से संबंधी कुछ चीज़ें हैं, उन चीज़ों पर मैंने कुछ नोट्स तैयार किए हैं आप लोगों के लिए। कल वो नोट्स मैं आप लोगों को नौ बजकर पंद्रह मिनट की क्लास में देने वाली हूँ और बात करने वाले हैं इसी विषय पर कि टैगोर जी ने क्या कहा है और कैसे चतुर पंडित जी ने उसको बताया है, है ना। तो कल संगीत के इतिहास पर थोड़ी सी बात होगी सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ही। नहीं मिला, ऐसे कैसे हो गया, नहीं मिला? चलिए कोई बात नहीं, उसके लिए चिंता मत करिए, मैं सेशन को शेयर कर दूंगी आप लोगों के साथ। अभी कर लेते हैं क्लास की शुरुआत बिना देरी बिना नागा के, बहुत देर करेंगे तो नुकसान होगा। और हाँ, एक चीज़ और बता दूं, आज मैं ये बात कहने भी वाली थी, बीपीएससी वन पॉइंट ओ में ना तो एस्टेट मांगा गया था और ना ही बीएड। तो बहुत बहुत संभावना है कि इस बार भी एस्टेट और बीएड नहीं ही मांगे जाएं। और अगर ऐसा होता है तो मेरी विनती आप सभी से है कि अगर आप एलिजिबल हैं, मतलब आपने ग्रेजुएशन और मास्टर्स किया है, तो बिल्कुल फॉर्म भरिएगा, एक बार भी मत चूकिएगा, बहुत अच्छा मौका है, इस मौके को बिल्कुल मत छोड़िएगा, है ना। अगर ये मौका आप लोगों को मिल रहा है तो इस मौके को ईश्वर का एक इशारा समझकर तुरंत अपनी तरफ मोड़ लीजिएगा, ठीक है। हाँ, आज मैंने काकू के विषय में बात की थी, काकू क्या होता है और काकू के विषय में अलग-अलग चीज़ें क्या है। सुबह की पीडीएफ शिवा नहीं है, सुबह सारी चीज़ें पीडीएफ में नहीं दी जाती हैं मेरे भाई, कुछ चीज़ें नोट भी की जाती हैं, कुछ चीज़ें पढ़ा रही होती हूँ तो साथ-साथ नोट कर लिया करो, कुछ मेहनत भी करनी होती है, है कि नहीं? थोड़ी मेहनत करोगे तो उससे फ़ायदा होगा।
सारी शिव, मैं एक बार उसके विषय में बात कर रही हूँ, ऐसा क्यों हुआ है, शायद वो टेक्निकल इशू है कोई। गुड इवनिंग रवि। चलिए तो शुरू कर लेते हैं क्लास बिना देरी के, अब बहुत देरी पहले से हो चुकी है। आप सभी का स्वागत है Bihar अड्डा में, और मुझसे जुड़े रहने के लिए आप सभी लोग जिसने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि इसी ऐप पे आपको सारी चीज़ें उपलब्ध होंगी। ठीक है, नौ से पंद्रह की क्लास कहाँ होती है? नहीं, नौ बजकर पंद्रह की क्लास, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर जो क्लास होती है सुबह, वो रेगुलर नहीं है। मैं वो सेशन अलग अलग समय पर लेती हूँ, जो स्पेशल क्लास होती है आप लोगों के लिए। ठीक है, चलिए मैं आज की क्लास आप लोगों को बता दूंगी एंड में, क्लास के एंड में। अभी समय बर्बाद नहीं करते हैं, आगे बढ़ लेते हैं। और हाँ, ये जो चैनल आपको दिख रहा है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि बेल आइकन अगर आप लोग नहीं दबाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा मेरी क्लास का। नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना ही होगा, है ना। चलिए, आज आपकी पहली क्लास है रवि, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी क्लास में। चलिए शुरू कर लेते हैं। प्रणाम आप सभी को, नमस्कार। और हम शुरुआत करेंगे आज के प्रश्न से डायरेक्ट, बिल्कुल देरी ना करते हुए, क्योंकि बहुत समय बर्बादी का मतलब है कि समय वाकई बर्बादी है। हाँ, सुबह में क्लास हुई थी आज, एंड में आप लोगों को बता दूंगी। ठीक है, चलिए मैं पहले प्रश्न से बात कर रही हूँ। नाट्यशास्त्र के किस अध्याय में ध्रुवा गीत के विषय में विवेचना की गई है? ध्रुवा गीत मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि कई प्रकार के गीत में एक गीत का प्रकार ध्रुवा गीत भी है, जिसके बारे में भरत ने नाट्यशास्त्र में लिखा है, है ना। एक चीज और मैंने आप लोगों को बताई थी कि नाट्यशास्त्र में नाट्यशास्त्र में जिस गायन विद्या की बात हुई है वो गायन केवल नाटक के लिए उप, उपयोग में आता था। ठीक है, नाटक के लिए उपयोग में आता था। उस समय पर स्वतंत्र रूप से जो आपका संगीत है वो प्रायोगिक नहीं था, वो नाटक के साथ ही प्रयोग में आता था। ठीक है, चलिए गौड़ सारंग वाली भी प्रशांत मैं बिल्कुल बता दूंगी, बेफिक्र रहो। ठीक है, चलिए अब आगे बात कर लेते हैं। अध्याय इकतीस, बत्तीस, तैंतीस या उनतीस, इन चारों में से किस अध्याय में बात की गई है ध्रुवा गीत के विषय में? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। चारों में से उत्तर क्या होगा? और उत्तर सभी लोग देने की कोशिश किया करिए, चाहे उत्तर गलत ही हो, लेकिन कम से कम उत्तर देने की कोशिश सभी लोग करेंगे। बताइए जल्दी से क्या होगा। नाट्यशास्त्र के विषय में, नाट्यशास्त्र के बारे में अगर बात की जाए तो ध्रुवा गीत के विषय में किसमें विवेचना की गई है? क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? बिल्कुल सही बात, बत्तीसवां अध्याय। कल ही मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से इसके बारे में बताया था, बताया था ना कि किस अध्याय में किस किस चीज पर बात की गई है। बहुत बार मैं आपको इसके बारे में अलग अलग तरह से बता भी चुकी हूँ। अगला प्रश्न क्या कहता है उससे पहले थोड़ा जान लें जरूरी चीजें, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में, इसके संबंध में आपका जानना बहुत जरूरी है। क्या कह रहा है? भरतकृत नाट्यशास्त्र में अध्याय कौन सा है? बत्तीस। इसी अध्याय में आपको ध्रुवा गीत, जिसको देसी गीत के रूप में जाना जाता था, देसी संगीत का एक प्रकार था ध्रुवा गीत, तो इसको प्रबंधों के प्रबंधों का पूर्व रूप कहा जा सकता है। हमें पता है दो तरह के संगीत थे, एक मार्गी संगीत और एक आपका देसी संगीत।
ये दो प्रकार के संगीत थे। अगर हम मार्गी संगीत की बात करें तो ये तो गंधर्व गान था, मतलब गंधर्व लोग गाते थे, तो ये तो माना ही नहीं जाता, इसके बारे में तो हम बात नहीं करेंगे। वैसे ये अपौरुषेय होता था। कैसा था ये? अपौरुषेय, मतलब आप इसको देख नहीं सकते थे, इसको समझ नहीं सकते थे, है ना, इसको महसूस नहीं किया जा सकता था, ये सामने नहीं था। जबकि जो देसी संगीत था वो पौरुषेय था, उसमें पुरुषार्थ था, वो सामने से दिखाई देता था, हम उसे सुनते थे, हम उसे प्रयोग में लाते थे। उसी देसी संगीत में गायन का एक प्रकार था जिसको क्या कहा गया? ध्रुवा गीत कहा गया नाट्यशास्त्र के समय में, और उसका प्रयोग होता था नाटक में, ठीक है। तो इसी ध्रुवा गीत की अगर बात करें तो आगे चलकर यही ध्रुवा गीत प्रबंध गायन में बदला। तो प्रबंध गायन का पुराना रूप कह सकते हैं हम, क्या पुराना रूप कह सकते हैं हम? देसी संगीत का रूप कह सकते हैं हम ध्रुवा गीत को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्रुवा गीत जो है वो नाट्य से संबंधित है, ये बात मैं पहले भी बोल चुकी हूँ, मैं फिर बोल रही हूँ बोल रही हूँ कि नाट्य से संबंधी हुआ करता था आपका ध्रुवा गीत। सबसे पहले नाट्य के अंतर्गत ही हम गीत का प्रयोग करते थे, अलग से स्वतंत्र रूप से गीत नहीं गाए जाते थे, केवल नाटक में प्रयोग होते थे। एक और ज़रूरी बात, नाट्य से अलग गीतों का जो स्वतंत्र वर्णन है, पहली बार जब ये पता चला कि स्वतंत्र रूप से गीत भी गाए जाते हैं नाटक से इतर, वो वृहद देशी में मिलता है। मतंग ने जो ग्रंथ लिखा है वृहद देशी, उसमें पहली बार बताया गया कि नाटक से इतर भी संगीत ऐसे प्रयोग में आता था, गायन ऐसे प्रयोग में आता था, नाटक के बिना स्वतंत्र रूप से गाया जाता था। एक बात और, भरत के बाद जितने भी सांगीतिक ग्रंथ हुए हैं उनमें केवल और केवल देसी प्रबंधों का उल्लेख है। देसी प्रबंध से मतलब केवल ध्रुवा गीत के विषय में बात हो रही है, मार्गी संगीत के बारे में बहुत कुछ उन्होंने नहीं कहा, ठीक है। और ध्रुवा गीत के बारे में किसी ने भी जानकारी विशेष तौर पर नहीं दी है, प्रबंध गायन के बारे में दी है, लेकिन ध्रुवा गीत का ये जो विशेष टर्म है ध्रुवा गीत, इसके बारे में कोई भी बात नहीं करता। और केवल नान्यदेव ऐसे हैं, नान्यदेव ने भरत भाष्य नाम का एक ग्रंथ लिखा था, केवल नान्यदेव ऐसे हैं जिन्होंने अपने भरत भाष्य जो उनका ग्रंथ था उसमें ध्रुवा गीत के विषय में भी बात की है और उसमें उन्होंने प्रबंध गायन के, मतलब कि जो देसी संगीत था, देसी प्रबंध था, उसके बारे में भी बात की है। दोनों के बारे में उन्होंने चर्चा की है। ये भरतकृत नाट्यशास्त्र के बाद पहली बार हुआ, उसके बाद ना तो उसके बाद हुआ ना उससे पहले हुआ, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रबंध गीत में किसका समावेश पाया जाता है? प्रबंध गायन जो किया जाता है उसमें किसका समावेश होता है? गीत का, स्वर का, ताल का, इन सभी का या एक से अधिक का? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। आज हम बातचीत बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, कोशिश करेंगे प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा हों। आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से उत्तर करिएगा और ध्यान से ही आप लोग नोट्स भी बनाते रहिए साथ साथ। बताइए जल्दी से क्या होगा प्रश्न का उत्तर। प्रबंध गीत में किसका समावेश पाया जाता है? गीत, स्वर, ताल, ये सभी या एक से अधिक? क्या हो जाएगा उत्तर?
फटाफट से बताइए। नहीं, ऐसा नहीं है सैफ, मैं किसी भी बच्चे को नहीं भूली हूँ, बस यही है कि अभी इस समय पढ़ाई का समय है, है ना। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। प्रणाम आप सभी को, प्रणाम जो भी बच्चे बाद में आए उन सभी को प्रणाम। बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। प्रबंध गीत में किसका समावेश पाया जाता है? किसका समावेश होगा? देखिए इसमें तीन चीजों का समावेश होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। क्या होगा सही उत्तर? इसका सही उत्तर डी नहीं होगा, ई होगा। अब क्यों होगा मैं वो थोड़ा सा बता दूं। ई इसका उत्तर इसलिए है क्योंकि इसमें स्वर का प्रयोग होता है, ताल का प्रयोग होता है और पद का प्रयोग होता है। पद से मेरा अर्थ शब्द से है, ठीक है। इन तीन चीजों का समावेश पाया जाता है। इन तीन चीजों का, तीनों का समावेशन क्या कहलाता है? तीनों का समावेशन आपका प्रबंध कहलाता है। क्या कहलाएगा? प्रबंध कहलाएगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए, बहुत सारे लोग गीत समझते हैं लेकिन ये गीत नहीं है। क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? ये गीत नहीं है, इसको हम क्या कहेंगे? पद कहेंगे। पद का, ताल का और स्वर का, तीनों का समावेश हमारा क्या कहलाएगा? प्रबंध गीत कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। शारंग देव ने प्रबंधों को कितने वर्गों में बांटा है? शारंग देव के अनुसार प्रबंध कितने वर्गों में बटे हैं? चार, तीन, दो या फिर छह? बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल सैफ, देखो मैं एक चीज़ और कह दूं सभी बच्चों को, अब हमें गंभीर होना होगा। हमें यूट्यूब पर भी पूरी गंभीरता के साथ पढ़ना है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए जो प्रश्न बना कर लाती हूँ वो बहुत खोज खाज कर बनाती हूँ, थ्योरी से प्रश्न बनाती हूँ। तो इसीलिए मेरी सबसे विनती है कि सभी लोग जो मैं प्रश्न बना कर ला रही हूँ उनको गंभीरतापूर्वक लें, ज़रूर करें, है ना। और कल की क्लास में आपके लिए विशेष होने वाला है। कल की क्लास जो मैं लेने वाली हूँ उसमें आप लोगों को जो पढ़ाऊंगी वो कंप्लीट थ्योरी होगी, मेरे खुद के बनाए हैंड नोट्स होंगे जो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या होगा। शारंग देव ने प्रबंधों को कितने वर्गों में बांटा है? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। बी ए, वेरी गुड। जल्दी से बताइए क्या होगा। शारंग देव ने प्रबंधों को कितने वर्गों में बांटा गया है? कितने कितने वर्गों में बांटा है? बताइए जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा। जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा। तीन वर्गों में बांटा है। कौन कौन से? देखो तीन वर्गों में बांटा है, सूढ़, आलिक्रम और विप्रकीर्ण। कितने हो जाएंगे? तीन, सूढ़, आलिक्रम और विप्रकीर्ण। सूढ़, आलिक्रम और तीसरा क्या हो जाएगा? विप्रकीर्ण। ये तीन प्रकार हो जाएंगे आपके प्रबंधों के, तीन अलग अलग वर्ग हो जाएंगे। तो तीन वर्ग, और हाँ ध्यान रखना अलग अलग अभी लक्षण के आधार पर भी है, तो ये तीन प्रकार हो जाएंगे, ठीक है, सूढ़, आलिक्रम, आलिक्रम और विप्रकीर्ण, ठीक है। तो ये तीन भाग हो जाएंगे। सही उत्तर इसका तीन होगा, वर्ग तीन हो जाएंगे। शारंगदेव ने प्रबंधों की कुल संख्या कितनी बताई है? शारंगदेव, देखिए अलग अलग लोगों ने अलग अलग इस पर बात की है। तो शारंगदेव ने शारंगदेव ने अपने संगीत रत्नाकर ग्रंथ में कितनी संख्या बताई है प्रबंधों की? अठहत्तर, पिचहत्तर, बयासी या पिचासी। क्या होगा सही उत्तर? फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं तेजस्वी, सारी चीज़ें ऐसी है ना जो आप नई नई सीखेंगे, बहुत सारी नई चीज़ें भी सीखने को मिलेंगी। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। नहीं, रोज़ सुबह नहीं होती है दीप, आ, ये क्लास सिर्फ कभी कभी होती है। जैसे कि आ, आज की मैंने आपकी क्लास ले ली, आज मैंने क्लास ली थी नौ बजकर पंद्रह मिनट पर, कल भी एक नौ बजकर पंद्रह मिनट पर विशेष क्लास है, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। शारंग देव ने प्रबंधों की कुल कितनी संख्या बताई है? कितनी बताई है? क्या हो जाएगा सही उत्तर? पिचहत्तर बताई है। कितनी बताई है? पिचहत्तर, बिल्कुल ठीक। अब थोड़ा सा शारंग देव के बारे में पढ़ लेते हैं कि शारंग देव ने किस तरीके से प्रबंध गायन को बांटा है, उन्होंने प्रबंध गायन को कैसे देशी गान बताया है, उन्होंने गायन को किस प्रकार से बांटा है, इस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, है ना। इससे आपके लिए आसान हो जाएगा आगे चीजें पढ़ना और समझना, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं उन्होंने गीत के जो प्रकार हैं उन्हें कैसे कैसे बांटा है। उन्होंने गीत को दो तरीके से बांटा, गीत के प्रकारों को दो तरीके से उन्होंने बांटा। अब ये दो तरीके कौन कौन से हो गए? एक हो गए आपके राग और दूसरे हो गए आपके गीत। क्या हो गए? गीत। यही जो गीत आप देख रहे हो, यही गीत आपके धातु रचना के नियम से बने होते हैं। कैसे? धातु रचना के नियम से बने होते हैं ये गीत, उसके नियम से बंधे हुए होते हैं, ठीक है, धातु रचना के नियम से बंधे हुए होते हैं। अब थोड़ा सा राग को अगर साइड में कर दिया जाए तो गीत के बारे में बात कर लेते हैं। गीत हमारे दो हिस्सों में बटे, गीत दो, गीत को ही आप गान भी कह रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये गान बाद में गान कहलाया, कैसे कहलाया इसको समझ लेंगे। पहला आपका गीत का जो प्रकार हो गया वो हो गया गांधर्व। कौन सा हो गया? गांधर्व, जिसे आप गांधर्व गान भी कहते हैं। अच्छा एक चीज और, इसको हम मार्गी संगीत के नाम से भी जानते हैं। यही मार्गी संगीत है, यही गान है, गांधर्व गान है, ठीक है। एक चीज और, इसी को आप अपौरुषेय भी कहते हैं, अर्थात आप इसे ना तो देख सकते हैं ना इसे सीख सकते हैं, क्योंकि ये प्रचलन में नहीं है। कहते हैं गंधर्वों द्वारा गाया जाता था, अब हम तो स्वर्ग में रहते नहीं तो हम इसको गा नहीं सकते। अब आगे बात आती है आपके गीत के दूसरे प्रकार में, जिसे हम गान कहते हैं। क्या कहते हैं? गान।
इसी को हम देसी संगीत या देसी गान के रूप में भी जानते हैं, देशी गीत, ठीक है। ये पौरुषेय है। कैसा है ये? पौरुषेय है। इसी में दो प्रकार से बट जाती हैं चीजें। यही जो गान देख रहे हो ये दो हिस्सों में बट जाता है। कैसे? दो हिस्सों में से ये पौरुषेय हो जाएगा। चलिए इसको थोड़ा अच्छे से लिख देती हूँ, यहाँ लिख देते हैं पौरुषेय, ठीक है। ये पौरुषेय होता है। इसको फिर से दो हिस्सों में बांटेंगे। एक होता है हमारा कौन सा? निबद्ध, और एक होता है हमारा कौन सा? अनिबद्ध। अब अनिबद्ध में तो आलप्ती गान वगैरह आ गए, जो आज के समय की आलाप हैं। आज के समय की जो आलाप होती है वो अनिबद्ध है, मतलब ताल से जुड़ी हुई नहीं है, वो ताल में बंधी हुई नहीं है। निबद्ध गान कौन से हैं? जो ताल में बंधे हुए हैं, जैसे कि आपका प्रबंध गीत हो गया, जैसे कि आपके ध्रुवा गीत हो गए, जैसे कि आपके आज के समय के राग हो गए, आज के समय के आज से थोड़ा सा पुराने ध्रुपद हो गए, ख्याल हो गए, त्रिवट हो गए, तराना हो गया, तरन्नुम, ये सारी चीज़ें आपकी क्या हो गई, ये सब निबद्ध हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। इनमें से असुमेलित का चयन करना है, जो मेल नहीं खा रहा उसका चयन करना है। स्वर, तेनक, पाट, ध्रुव, इनमें से कोई नहीं। इन चारों में से जो अलग हो उसको चुनिए। बताइए जल्दी से उत्तर क्या होगा, फटाफट से जल्दी से बताइए उत्तर क्या हो जाएगा। इनमें से असुमेलित को चुनना है, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए क्या हो जाएगा। आलप्ती गान, रूपक कलाप, अनिबद्ध, ठीक है, वेरी गुड। क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर। देखिए ध्रुव की अगर बात करें, ध्रुव ये धातु है, ये क्या है? धातु है प्रबंध की। कौन कौन सी होती है? ध्रुव, मेलापक, उद्ग्राह और क्या हो जाएगा चौथा? उद्ग्राह और आभोग, ठीक है। ये चार धातुएं होती हैं प्रबंध की। चार धातु कह लो, चार खंड कह लो, चार भाग कह लो, एक ही बात है, ठीक है। तो ये ध्रुव की चार धातुएं हो गई, ध्रुव, मेलापक, उद्ग्राह और आभोग। तो ध्रुव अलग हो गया। बाकी जो आप देख रहे हैं ये प्रबंध के अंग हैं। स्वर, तेनक, पाट, ये क्या है? ये प्रबंध के अंग हैं, प्रबंध के अंग हैं। कितने अंग होते हैं प्रबंध के? कुल जमा प्रबंध के छह अंग होते हैं। कितने अंग होते हैं ये? छह होते हैं। तीन तो लिखे हैं, स्वर, तेनक और पाठ लिखे हैं। इसका मतलब तीन और बच गए, तो तीन और कौन से हैं? चौथा, पांचवा और छठवां। इनके नाम मैं लिख रही हूँ। स्वर हो गया आपका, एक होता है विरुद्ध, क्या होता है? विरुद्ध, फिर तेनक, फिर पाठ, फिर ताल और फिर अंत में पद। तो ये सारी चीजें आपको क्या कहलाएंगी? ये ये छह की छह चीजें ये कहलाएंगी आपके प्रबंध के अंग। तो कितने अंग? छह अंग। कितने? अब अगर पूछने लगे धातु कितनी? चार धातु। अगर पूछने लगे आ, मतलब प्रकार कितने, तो फिर मैंने आपको प्रकार बताए हैं तीन। ठीक है, चलिए इस तरीके से हमारे जैसे कि सूढ़ हो गया, सूढ़ प्रकीर्ण की बात की थी मैंने, सूढ़ की बात की थी, है ना, तो वो अलग चीज़ हो गई। ये ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है प्रबंध के बारे में। प्रश्न बनेगा तो यहीं से बनेगा, इसके बाहर प्रश्न नहीं होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। शास्त्रकारों के अनुसार प्रबंध के धातु के कितने प्रकार हैं? चार प्रकार हैं। कौन कौन से? उद्ग्राह, मेलापक, ध्रुव और आभोग। ये चारों मैंने आपको बता दिए। और इसके अलावा अगर अंग पूछा जाए तो छह अंग हो गए। कौन से? स्वर, विरुद्ध, पद, तेनक, पाठ और ताल। ये छह आपके अंग हो गए। किसके? प्रबंध के अंग हो गए। ठीक है, हाँ बिल्कुल। चलो अब प्रबंध के किस भाग को आधुनिक समय का स्थायी कहते हैं? हमने चार भाग पढ़े, ध्रुव, मेलापक और कौन सा हो गया? आभोग और आभोग और चौथा कौन सा हो गया? ध्रुव, मेलापक, आभोग और उद्ग्राह। ये चार भागों में से आपसे पूछ रहा है कि आज के समय का स्थायी किसे कहा जाता है। हमें पता है आज के समय में गायन में दो ही भाग होते हैं, एक स्थायी और एक अंतरा। अब आपसे पूछ रहा है ये जो स्थायी वाला भाग होता है जिसको बार बार गाया जाता है गायन में, वो पुराने समय में यानी कि प्रबंध के समय में क्या कहलाता था? उद्ग्राह, ध्रुव, आभोग या मेलापक? बताइए जल्दी से उत्तर क्या होगा। राजीव, वो अभी नहीं हुआ है, उसके पीछे कारण है, मैं इंतजार कर रही हूँ सिर्फ एस्टेट का। जैसे ही एस्टेट का रिजल्ट आएगा उसके कुछ समय के भीतर ही, मतलब कुछ समय मतलब कुछ ही समय के भीतर मैं स्टार्ट कर दूंगी। ठीक है, बेफिक्र रहो, मैं तब तक केवल इंतजार कर रही हूँ। और हो सकता है आप लोगों को खुशखबरी मिल जाए। खुशखबरी ये कि एस्टेट की ज़रूरत ही ना पड़े music teacher के लिए, मैं जितना देख पा रही हूँ, क्योंकि एस्टेट पिछली बार मांगा नहीं था आपसे म्यूज़िक का, तो सामान्य तौर पर मैं जहाँ तक समझ पा रही हूँ शायद आगे भी एस्टेट नहीं मांगा जाएगा। और अगर नहीं मांगा गया तो आप सभी लोग फॉर्म ज़रूर भरिएगा, अच्छे से तैयारी करिएगा, है ना, तब तो सोचिए आपके लिए कितना बेहतर हो जाएगा। इस बार जो एस्टेट की में पीजीटी की वैकेंसी आई थी उसमें नहीं मांगा था, है ना। बताइए जल्दी से क्या आएगा, रिजल्ट क्या आ जाएगा? रिजल्ट ही निकल रहा है, देखो सामने कमेंट ऐसा है कि रिजल्ट ही आ रहा है। रिजल्ट के बारे में तेजी से मैं बता दूंगी जब आएगा, ठीक है। चलो क्या कहा जाएगा इसको? नहीं जी, नहीं मांगा था प्रशांत, नहीं मांगा था, नहीं मांगा था, कहीं भी नहीं बताया गया था कि आपको एस्टेट चाहिए, उसके बारे में दिया ही नहीं गया था कहीं भी, ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं होता है कल्पना, ज़्यादातर जगह पर एस्टेट या सीटेट वगैरह नहीं मांगा जाता है म्यूजिक के लिए, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। आधुनिक समय का स्थायी किसको बोलेंगे? ध्रुव को कहा जाता है, ठीक है। पुराने समय में जो मुख्य अंग हुआ करते थे, किसी भी रचना के जो मुख्य अंग होते थे दो होते थे। कौन से मुख्य अंग? प्राचीन काल में भी। कब? प्राचीन काल में। क्या कहा जा रहा है इसमें? ध्रुव कहा जा रहा है। ध्रुव को स्थायी कहा जाता है। आज के समय में ये स्थायी है, पहले समय में ध्रुव होता था। तो कौन से दो होते थे मैं बता रही हूँ, गौतम एंड में बता दूंगी, ठीक है। मुख्य अंग कौन कौन से? एक तो आपका ध्रुव, और दूसरा क्या होता था ध्रुव के अलावा आपका? दूसरा होता था आपका उद्ग्राह। क्या होता था? उद्ग्राह। ये दो चीजें थी, ये दो जरूरी अंग हुआ करते थे प्राचीन काल में भी, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। नहीं ऐसे नहीं कल्पना, अच्छा मैं स्कीम बता रही हूँ, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। प्रबंध के आरंभिक आरंभिक भाग को क्या कहा जाता था? प्रबंध के आरंभिक भाग को क्या कहा जाता था? ध्रुव, मेलापक, उद्ग्राह या फिर आभोग। बताइए जल्दी से क्या। रवीश कहीं भी नोटिफिकेशन में नहीं दिया था कि एस्टेट चाहिए, कहीं भी नहीं दिया था। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, उसके बारे में भी बताऊंगी। नहीं शिवाजी नहीं, ऐसा था कि उसके बारे में कहीं जानकारी नहीं दी गई थी और मुझे लग रहा है शायद ये music teacher के लिए प्रैक्टिकल लेना चाहिए। देखो पीजीटी के लिए मेरे हिसाब से तो पीजीटी के लिए सब जगह होता है, बाकी Bihar में तो बीपीएससी के लिए मैं पहली बार देख रही हूँ, तो पता चल ही जाएगा। खैर बाकी जगह तो पीजीटी में प्रैक्टिकल लिया जाता है, टीजीटी में नहीं होता है ना। अब देखते हैं नोटिफिकेशन आने दो, अगर नोटिफिकेशन आई आप लोगों के लिए तो भले की बात है ना, अगर एस्टेट नहीं मांगते हैं तो कितनी अच्छी बात है, फिर तो आपको कुछ करना ही नहीं है, बस तैयारी करो दबाकर, ठीक है। क्या हो जाएगा? प्रबंध के आरंभिक भाग को क्या कहते थे? प्रबंध कभी भी ध्रुव से शुरू नहीं होता था, जैसे आज के समय में स्थायी से शुरू होता है, थोड़ा आलाप लेते हैं पहले फिर स्थायी आते हैं, ऐसा नहीं होता था पहले। पहले क्या होता था वही बताना है आपको, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। प्रबंध के आरंभिक भाग को क्या कहा जाता था? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। उद्ग्राह कहा जाता था। क्या कहा जाता था? उद्ग्राह कहा जाता था। पहले क्या होता था प्रबंध गायन में? प्रबंध गायन में ध्रुव से पहले गाया जाता था उद्ग्राह, बाद में इसका प्रचलन छूट गया है ना, बाद में केवल छोटा बहुत आलाप रह गई, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न में आ जाएगा। मेलापक का प्रयोग क्यों होता था? मेलापक मुख्य तौर पर जो अंग था उसका प्रयोग क्या था? ध्रुव की सहायता के लिए, उद्ग्राह की सहायता के लिए, या उद्ग्राह और ध्रुव को मिलाने के लिए, या फिर आभोग और ध्रुव को मिलाने के लिए, या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए क्या होगा।
एस्टेट के चलते ही बीपीएससी फिल नहीं करने दिया था, इसलिए एस्टेट लिया गया। रवीश, सब्र रखो, क्या पता क्या हो जाए, कुछ नहीं कह सकते ना। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। मेलापक का प्रयोग क्यों होता था, जल्दी से बताओ। अभी कुछ नहीं कह सकते, पहले पहले हमें कुछ नहीं कहना, क्या पता क्या हो जाए, चीज़ें पलट गई तो अच्छी बात है, आप लोगों के लिए तो भले की बात है, अगर होगा तो तैयार हैं और नहीं होगा तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो समस्या ही खत्म हो गई। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। मेलापक का प्रयोग क्यों होता था? देखिए, उद्ग्राह और ध्रुव को मिलाने के लिए, किसको? उद्ग्राह और ध्रुव को मिलाने के लिए मेलापक का प्रयोग होता था। उद्ग्राह सबसे पहला भाग, सर्व सर्वप्रथम क्या गाया जाता था? उद्ग्राह। उसके बाद क्या गाया जाता था? ध्रुव। और इन दोनों को मिलाने के लिए जो गाया जाता था, इन दोनों को मिलाने का, मेल का मतलब क्या होता है? मिलाना। तो मेलापक मेल का काम करता था, किस किस के? उद्ग्राह के और ध्रुव के, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में गाया जाता था मेलापक। आगे, प्रबंध गायन या गीत के माध्यम से नाटकों में देवी देवता या फिर संदर्भ का वर्णन हुआ करता था, पात्र या फिर संदर्भ का वर्णन हुआ करता था, उसे क्या कहते थे? प्रबंध गायन में छह अंग पढ़े हैं हमने। कैसे अंग पढ़े हैं? छह अंग पढ़े हैं हमने प्रबंध गायन के। ये छह अंग अलग अलग काम करते थे, तो इन्हीं छह अंगों के बारे में मैंने आप लोगों को अलग अलग से पूछा है, ठीक है। प्रबंध गायन या गीत के माध्यम से, प्रबंध गायन या फिर गीत के माध्यम से नाटकों में क्या होता था? देवी देवता के जो पात्र होते थे वो, या देवी देवता या फिर उनके संदर्भ का वर्णन किया जाता था, तो उस चीज को क्या कहते थे? स्वर, पद, तेन, विरुद्ध। आरती, आपको बुक के लिए किसी तैयारी की जरूरत नहीं है, अगर आप मेरे साथ जुड़कर तैयारी कर रहे हो तो निश्चित तौर पर आपको कोई अलग से किताब नहीं लेनी, ठीक है। जल्दी से बताइए क्या होगा। सही बात है रवीश, मैं समझ पा रही हूँ। जल्दी से बताइए क्या होगा। प्रबंध गायन या गीत के माध्यम से नाटकों में जो देवी देवताओं के पात्र हुआ करते थे या देवी देवता हुआ करते थे, उनके संदर्भ का वर्णन हुआ करता था, उसे क्या कहते थे? बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा सही उत्तर। फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। हाँ, ये Bihar है रे बबुआ। क्या बोलते थे बताओ जल्दी से, क्या हो जाएगा सही उत्तर? उसको विरुद्ध कहा करते थे। क्या कहा करते थे उसे? विरुद्ध, ठीक है। संगीत रत्नाकर में एक बात की गई है, विरुद्ध गुण नाम। विरुद्ध गुण नाम, इसका मतलब क्या है? ये संगीत रत्नाकर में कहा गया है। इसमें कहा गया है संगीत रत्नाकर में। चतुर पंडित कहते हैं विरुद्ध गुण नाम अर्थात, अर्थात गुण सूचक नाम, गुण सूचक नाम, विरुद्ध गुण नाम। गुण नाम, गुण के जो सूचक नाम है उसे गुण नाम कहेंगे, ठीक है। चलिए, तो क्या हो गया है? स्वर, पद, तेन या विरुद्ध, क्या हो जाएगा सही उत्तर? विरुद्ध हो जाएगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल प्रशांत, नहीं लेना किसी भी बच्चे को, जो बैच से जुड़ गया उसको अलग से कोई किताब नहीं लेनी, किसी को भी नहीं लेनी। एक चीज़ और बता दूं, मार्केट में आपको जितनी भी ऐसी किसी भी पब्लिकेशन की किताब अगर आप उठाएंगे और उस पब्लिकेशन की किताब के उत्तर पर कतई भी विश्वास मत करिएगा, ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, समझ रहे हैं ना आप। अगर आपने उस पर विश्वास किया तो गलती कर बैठेंगे, बहुत सारी कंटेंट में गलतियां हैं, ठीक है। प्रबंध गायन या गीत के माध्यम से नाटकों में देवी देवता के पात्र या संदर्भ का वर्णन होता था तो उसे विरुद्ध कहते थे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। अच्छा, एक, एक बात और थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूं, मैं नाट्यशास्त्र के बारे में थोड़ा पढ़ रही थी, चतुर पंडित जी का लिखा हुआ, तो वो एक बात कहते हैं कि नाट्यशास्त्र में भरत ने कहा है कि हम जो छूते हैं, उपनिषदों के संदर्भ में उन्होंने बात कही है, उपनिषद ऐसा कहते हैं कि जो हम जिसकी तरफ हम हाथ बढ़ाते हैं, जिसे हम छूते हैं, उसी को हमारी आंखें देखती हैं, जिसको हमारी आंखें देखती हैं उसी को मन चाहता है, जिसको मन चाहता है हम उसी की आस करते हैं, और जिसकी हम आस करते हैं, जिस चीज़ की हम आस करते हैं उसी चीज़ के अनुसार, उस आस के अनुसार, उस मन के अनुसार हमारे भाव उत्पन्न होते हैं, और जिसके अनुसार हमारे भाव उत्पन्न होते हैं उसी तरह की इंसान की अपनी एक छवि तैयार होती है। तो सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ से शुरू होती है, ठीक है। अब कह रहा है जिन कविताओं या रचना में शब्दों के द्वारा नायक नायिकाओं का गुणगान करने के लिए प्रयुक्त प्रबंध के अंग को हम क्या कहते थे। देखिए, कविता या रचनाओं में शब्द से हम नायक नायिकाओं का गुणगान किया करते थे, तो वो जो शब्द जिनका प्रयोग किया जाता था उन्हें क्या कहा जाता था? विरुद्ध, पद, तेन या पाठ। बताइए जल्दी से क्या होगा। बिल्कुल जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। जिन कविताओं या रचना में शब्दों के द्वारा नायक नायिकाओं का गुणगान करने के लिए जो शब्द प्रयुक्त होते थे उनको प्रबंध के किस अंग के नाम से जाना जाता था? बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से बताओ। हाँ बिल्कुल, ये तो है ही, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। उनको देखिए, ये ऐसे कह लो, इसका अर्थ अगर निकलेगा तो हम इसको क्या कहेंगे, वैसे पद कहेंगे। क्या कहेंगे? पद कहेंगे, लेकिन इसके बारे में थोड़ा अच्छे से समझ लेते हैं, है ना। तेन या पद, हाँ पद है, बिल्कुल पद है। पद का अर्थ क्या होता है? पद का अर्थ होता है कविता, यानी कि शब्द। पद का अर्थ क्या है? कविता, यानी कि शब्द। पद मैंने बताया था, जब किसी शब्द को शब्द कहेंगे तो इसका मतलब वो स्वतंत्र रूप से लिखा है, लेकिन उसी शब्द को जब वाक्य में प्रयोग कर लेते हैं तो वो पद कहलाता है, ये व्याकरण कहती है, ठीक है। तो वही हो गया। मंगलकारी वाक्यों या शब्दों का प्रयोग होता था पहले, जब ध्रुवा गीत गाए जाते थे या जब प्रबंध गाए जाते थे तो मंगलकारी वाक्य प्रयोग में आते थे, शब्द प्रयोग में आते थे, जैसे हरिओम, हरि कृष्ण, ऐसे करके, हरे हरे, ऐसे करके शब्द प्रयोग में आते थे। हाँ बिल्कुल। तो ये प्रबंध गायन में क्या कहलाते थे? पाठ, तेन, स्वर, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक? बताओ जल्दी से क्या होगा। लीना, पेड़ अभी शुरू होने वाला है, अभी शुरू नहीं हुआ, इसलिए आप बिल्कुल ज्वाइन नहीं किया है तो कर सकते हैं बिल्कुल। हाँ, पद का मतलब वही है, कविता में प्रयुक्त शब्द, कविता वाक्य में ही तो होगी, ऐसे ही, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। बताइए जल्दी से क्या होगा सही उत्तर। मंगलकारी वाक्य या शब्दों का प्रयोग क्या कहलाता था? जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। उसको तेन या तेनक कहते थे। क्या कहते थे? तेन या फिर तेनक भी कहा जाता था उसे। क्या कहा जाता था? तेन या फिर तेनक। अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रबंध गायन में ताल वाद्यों पर बजने वाले जो वर्ण समूह थे, प्रबंध गायन में ना जो ताल पर वर्ण बजा करते थे, जैसे कि धिड़नक, धा, धिड़नक, तिट, कत, गदि, गन, ये सब जो वर्ण बजते हैं, इन वर्णों को भी शामिल किया जाता था प्रबंध गायन में। जब प्रबंध गायन किया जाता था तो, तो इन वर्ण समूहों को, वर्ण समूह को क्या कहते थे? तेन, पाट, ताल, पद या इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। प्रबंध गायन के समय में जो ताल वाद्यों पर बजने वाले वर्ण समूह होते थे उसे क्या कहा जाता था, उस समूह को क्या कहा जाता था? बताइए जल्दी से क्या होगा। हम्म, मंगलकारी ध्वनि, बिल्कुल, तेन या तेनक। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर, फटाफट से बताइए क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल, क्या कहा जाएगा उसे? बिल्कुल सही बात, पाट कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? पाट, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, सी सही उत्तर हो, सॉरी बी सही उत्तर हो जाएगा, पाट। तो इस प्रकार से हमने इसके कुछ प्रश्न कर लिए हैं अच्छे से। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर। राग जौनपुरी के न्यास के स्वर क्या हैं? राग जौनपुरी हमने किया था कल, है ना, याद होगा आपको। राग जौनपुरी के न्यास के स्वर सा प, सा ध प, सा ग प, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। कौन से होंगे राग जौनपुरी के न्यास के स्वर? सबसे ज्यादा किस पर रुक ठहरा जाता है, रुका जाता है? अगर राग जौनपुरी की बात करें तो जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या होगा? जल्दी से बताओ सभी लोग, क्या हो जाएगा उत्तर?
<clears throat> जल्दी से बताओ। बिल्कुल, सा और पा, ये दो न्यास के स्वर हैं राग जौनपुरी के, ठीक है, याद होगा आपको। परिये पायनवा के सजनी, जो ना माने गुनी जन के सेख, परिये पायनवा के सजनी। चलिए, हाथ जोड़ फिर न्यारो होबे, ऐसे नर के पास न जाइए, दरस कहे वा सोनित डरिए, परिये पायन वा के सजनी, है ना। गंभीर प्रवृत्ति का राग है। चलिए, राग जय जयवंती में किस गंधार का प्रयोग होता है? हाँ, भले ही हो, जरूरी नहीं है हमेशा वादी संवादी पर न्यास हो। हाँ, ये जरूरी है कि सामान्य तौर पर वादी संवादी पर भी न्यास होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा हो, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल, जय जयवंती में किस गंधार का प्रयोग होगा? कोमल ग, शुद्ध ग, दोनों ग, ग वर्जित होता है या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी से क्या होगा। नहीं, जरूरी नहीं होता है ना, जल्दी से बताइए क्या होगा। नहीं सनरोध, मैं यही कहना चाह रही हूँ, बस एक चीज ध्यान रखना, जब हम बात करते हैं वादी संवादी की, तो वादी संवादी में मैंने ये ज़रूर कहा है कि सामान्य तौर पर वादी संवादी पर भी न्यास होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर बार हो। मैंने भी लगाया ही नहीं लगाया, दोनों में अंतर है, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए सभी लोग क्या होगा। दोनों होंगे, और कोई? दोनों ग होंगे। जय जयवंती तो ध्यान होगा आप सभी को। हम्म, साधनी रे रे ग म ग रे रे ग म प म प नी सा। फिर कैसे है? सा नी ध प ध म ग ध ग म रे रे ग रे सा। ये जो कोमल गा होता है ये दोनों रे के बीच में प्रयोग में आता है ना, रे ग रे सा, ऐसे करके, है ना। चलिए, हाँ, सा ध नी रे रे गा मा ग रे रे गा मा प। बताइए जल्दी से क्या होगा। हालांकि मैं स्केल से नहीं गा रही हूँ, कुछ गड़बड़ हो सकती है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। राग जय जयवंती में किस गंधार का प्रयोग होता है? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। दोनों गा का प्रयोग होता है। आरोह में हमेशा क्या लगेगा? आरोह में शुद्ध लगेगा और अवरोह में लगेगा कोमल। क्या हो जाएगा सही उत्तर? सी। ध्यान रखो, इसके आरोह में सामान्य तौर पर शुद्ध ग लगेगा और अवरोह में सामान्य तौर पर कोमल ग का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होगा? कोमल ग का प्रयोग होगा। ठीक है, ये सामान्य चलन है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। राग जय जयवंती का थाट, राग जय जयवंती का थाट क्या है? कल्याण, खमाज, बिलावल या फिर पूर्वी। ध्यान रखो, बाद में ऐसा होने लगा है कि कोमल गा लगता हो, लेकिन पहले ग केवल शुद्ध प्रयोग में आता था। ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा। और हाँ, एक चीज़ और बता दूं, इसमें ग जो है वो काफ़ी अल्प मात्रा में प्रयोग में आता है अगर हम कोमल ग की बात करें, जैसे कि सा ध नी रे रे गा मा ग रे रे गा मा प मा प नी सा सा नी ध प ध गा मा रे। यहाँ पर ग जब मैं बोल रही हूँ ना, ग गा मा रे, यहाँ शुद्ध लग रहा है। फिर रे गा रे सा, यहाँ मैंने ग कोमल बोला है, लेकिन रे दोनों रे के बीच में बोला है ना, तो खमाज हो जाएगा क्योंकि नी कोमल प्रयुक्त हो रहा है। बाकी सभी स्वर शुद्ध हैं। ठीक है, ये हो जाएगा, याद होगा। दा मैंने दम के डर मोहे लागे, ओम गे दलबा दल श्याम घटा दा मैंने दम के, लिख भेजो सखी उस नंदन को। स्केल मुझे चेंज करना पड़ेगा, ज़्यादा नीचा हो रहा है। जय जयवंती में कौन सा निषाद प्रयोग में आता है? नी कौन सा प्रयोग में आता है? कोमल, शुद्ध, दोनों, निषाद वर्ज्य होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए जल्दी से क्या होगा। हाँ बिल्कुल, ये तो है, इसका बड़ा ख्याल मुझे बहुत पसंद है, पालना। जल्दी से बताइए क्या होगा। जय जयवंती कौन सा निषाद प्रयोग में आता है? जल्दी से बताइए क्या होगा, फटाफट से बताइए। राग जय जयवंती में कौन सा निषाद प्रयोग होगा? जल्दी से बताओ।
देखो, अगर मैं आरोह की बात करूं, इसके आरोह में जब प लगेगा तो प के साथ नी का प्रयोग होगा। किसका प्रयोग होगा? नी का प्रयोग होगा। और ये जो नी लगेगा ये शुद्ध नी होगा। कौन सा होगा? शुद्ध। आरोह में जब बात कर रहे हैं। और जब अवरोह आएगी तो क्या? और ध के साथ किसका प्रयोग होता है? ध के साथ जो नी लगेगा वो कोमल लगेगा, ठीक है। जैसे कि सा ध नी रे, सा ध नी रे, ये जो नीचे में लग रहा है, यहाँ नी लग रहा है कोमल। रे गा मा ग रे, रे गा मा प मा प नी सा, यहाँ प के साथ कौन सा नी लगा? शुद्ध लगा, ठीक है, ऐसे करके होगा, ठीक है। ध के साथ जब नीचे लगा रहे हैं तो कोमल नी लगा रहे हैं, और प के साथ जब नी लगा रहे हैं चढ़ते वक्त, आरोह के वक्त, तो वो शुद्ध नहीं लगा रहे हैं। सा ध नी रे, रे गा मा ग रे, रे गा मा प मा प नी सा, सा नी ध प। अब देखो यहाँ ध के पहले नी बोला है तो क्या हो जाएगा? यहाँ पर कोमल नहीं लगा। सा नी ध प मा प नी ध प ध गा मा रे, ऐसे करके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो दोनों निषाद का प्रयोग होगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा, सॉरी इसका सही उत्तर हो जाएगा दोनों निषाद, ठीक है, सी सही उत्तर। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, राग जय जयवंती का गायन समय क्या हो जाएगा? राग जय जयवंती का गायन समय रात्रि का प्रथम प्रहर, रात्रि का दूसरा प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर, दिन का अंतिम प्रहर, या इनमें से कोई नहीं। बताओ जल्दी से क्या होगा, जल्दी से बताओ क्या होगा। राग जय जयवंती का गायन समय क्या हो जाएगा? फटाफट से बताओ सभी लोग, क्या होगा राग जय जयवंती का गायन समय? हम्म, लिख भेजो सखी उस नंदन को, मेरी खोल किताब देखो व्यथा, मेरी खोल किताब देखो व्यथा, दामिनी दम के डर मोहे लागे, दामिनी दम के डर मोहे लागे, उमगे दलबा दल श्याम घटा, है ना। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। वैसे गंभीर है ये, प्रवृत्ति कैसी है इसकी? गंभीर प्रवृत्ति है। बताओ जल्दी से क्या होगा।
फटाफट से फटाफट से क्या होगा सही उत्तर? देखो रात्रि का दूसरा पहर है, कौन सा? दूसरे प्रहर में गाया जाता है, लेकिन दूसरे प्रहर के अंतिम रागों में आता है ये, दूसरे प्रहर के अंत में गाते हैं इसको, ठीक है, बिल्कुल किसी पहर के अंत में जो राग गाए जाते हैं बिल्कुल समाप्ति के समय पर, वही तो परमेल प्रवेशक राग होते हैं, एक जगह से दूसरे मेल में प्रवेश करने वाले, ठीक है। तो रात्रि के दूसरे प्रहर के अंत में गाया जाता है, ठीक है। चलो, राग जय जयवंती का वादी स्वर क्या है? राग जय जयवंती का वादी स्वर रे, प, कोमल ग, कोमल नी या इनमें से कोई नहीं। देखो किसी किसी राग में आप लोग परेशान हो जाते हो कि मैंने बताया ग होगा, फिर मैंने बाद में आपको बहुत अच्छे से समझाया, लेकिन आपको ये बात शायद ध्यान न रहे कि कोमल क्यों हुआ। जैसे मान लीजिए कि मैं कोमल ग की बात करूं कि कोमल ग वादी स्वर है, और आप आप लोग समझ लें मैंने ग लिख दिया तो मैंने बताया ग, आप सोच लें कि कोमल ग क्यों कह रही हैं। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा कि उस राग में वो ग जो प्रयोग में आ रहा है वो शुद्ध रूप में है या कोमल रूप में है। कोमल रूप में हो तो कोमल ग होगा, ठीक है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? राग जय जयवंती का वादी स्वर क्या होगा? राग जय जयवंती का वादी स्वर हो जाएगा आपका रे, और संवादी क्या हो जाएगा? प। ये है वादी और ये है संवादी, ठीक है, ये हो जाएंगे साधनी रे, ठीक है। चलिए अगला, राग जय जयवंती में कौन सी विधा का गायन नहीं होता? मैंने अभी अभी बताया गंभीर प्रवृत्ति का राग है, तो कौन सी विधा नहीं गाई जा सकती? छोटा ख्याल, बड़ा ख्याल, ध्रुपद, धमार या ठुमरी, इनमें से कौन सी विधा का गायन राग जय जयवंती में संभव नहीं है? मैं थोड़ा नीचे स्केल से गा रही हूँ आज क्योंकि गला थोड़ा खराब है। जैसे वो है ना, हम पा आ ल ना गढ़ला आ रे बढ़ई ए ए ए या आ पा आ ल ना। याद होगा आपको। क्या हो जाएगा सही उत्तर? ठुमरी, क्योंकि ये चंचल प्रवृत्ति की होती है। कैसी होती है ये? चंचल प्रवृत्ति की होती है, ठीक है। बाकी सभी ऊपर छोटा ख्याल गंभीर प्रवृत्ति का भी हो सकता है और चंचल प्रवृत्ति का भी, ठीक है। तो ये नहीं गाई जाएगी। अगला, राग जय जयवंती की जाति क्या है? जल्दी से बताइए, राग जय जयवंती की जाति क्या है? देखिए धमार तो मैंने गाया है, ध्रुपद मैंने नहीं गाया। हाँ धमार जरूर गाया है, होरी गाई है मैंने, होरी अलग अलग कामोद में भी गाई है, है ना। षाडव संपूर्ण, संपूर्ण संपूर्ण, वक्र संपूर्ण या षाडव षाडव, क्या हो जाएगा सही उत्तर? जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। राग जय जयवंती की जाति क्या होगी? जल्दी से बताओ। देखिए इसमें सारे स्वर लग रहे हैं, कोई भी स्वर वर्जित तो है नहीं, है कि नहीं? जब सारे स्वर लग रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? सा ध नी रे रे गा मा ग रे रे गा मा प मा प नी सा। अब ये मैं सोचने लगा ध छोड़ दिया, ध नीचे तो लगा दिया ना, तो सारे स्वर आरोह में आ रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब ये संपूर्ण संपूर्ण हो जाएगा, बी सही उत्तर होगा। क्या होगा? औडव संपूर्ण नहीं है संरोध, ये संपूर्ण संपूर्ण है। ध्यान दो, सा ध नी रे रे गा मा ग रे रे गा मा प मा प नी सा, इसमें सारे स्वर लग रहे हैं, है ना। चलो बी सही उत्तर होगा। आज के प्रश्न रखते हैं यही। हमने आज 20 प्रश्न किए, बहुत अच्छे से किए हैं, कोशिश की है मैंने कि चीज़ों को बताते हुए चलूँ आप लोगों को, ठीक है। वक्र संपूर्ण, गणेश कुछ नहीं होता, वक्र संपूर्ण और संपूर्ण संपूर्ण में एक छोटा सा अंतर है। वक्र संपूर्ण में क्या होता है, जो स्वर लगेंगे वो स्वर, स्वर संगति वक्र होगी। कैसी होगी स्वर संगति? वक्र होगी, मतलब सीधे सीधे स्वर नहीं लगे होंगे, सपाट स्वर नहीं होंगे, वो पलट पलट कर आ रहे होंगे, ठीक है, ये होता है। और सारे ही स्वर आरोह अवरोह दोनों में ऐसे लग रहे होंगे, ठीक है। अगर आरोह अवरोह दोनों में नहीं लग रहे हो तो समझ जाना फिर वो नहीं है। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं तो देखिए मैं बता दूं, अगर आप रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि भाई हम रिजल्ट आएगा तब ज्वाइन करेंगे, तब क्लास में एंट्री लेंगे, तो ध्यान रखिए क्लास में इतनी भीड़ भाड़ चल रही है, मुझे लग रहा है कि कैसे ही होगा, जल्दी ही कहीं समाप्त ना हो जाए सीट्स। तो मैं बता दूं, आप लोग अगर मेरे साथ जुड़कर तैयारी करें तो कोई किताब लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी सब्जेक्ट के लिए अलग से पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं है, सारे सब्जेक्ट आपको यहीं पढ़ाए जाएंगे। टीजीटी के लिए भी और पीजीटी के लिए भी, दोनों के लिए आपको अलग से कहीं तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है, दोनों बैच आ चुके हैं। कैसे आप ज्वाइन करेंगे, अड्डा 247 सर्च करिएगा गूगल पर। जब आप सर्च करेंगे तो देखिए कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म खुल के आएगा, ये रहा, ठीक है। इस प्लेटफॉर्म पर क्लिक करिएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो प्लेटफॉर्म कुछ ऐसा खुल के आएगा। तो यहाँ देखिए आपको ऑल कोर्सेज दिखाई दे रहा होगा, यहाँ इस पर क्लिक करिए। जब आप ऑल कोर्सेज पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ विकल्प खुल के आएंगे बहुत सारे। ये देख रहे हैं आप, गवर्नमेंट जॉब एग्जाम्स के बराबर में स्टेट एग्जाम लिखा है, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे ही आप स्टेट एग्जाम पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद मैं बता दे रही हूँ क्या होगा, एफ फॉर ऑल नहीं दिखाई दे रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है गौतम? मैं बता रही हूँ आप यहीं से। हाँ, आज गूगल बाबा को 25 साल, आज गूगल का पहला ऑफिस खुला था, ठीक है, उसको 25 साल हो गए। चलिए तो मैं बता दे रही हूँ फिर से ऑफर कल्पना 2 अक्टूबर तक इंतजार कर सकते हैं, हो सकता है 2 अक्टूबर को ऑफर फिर से आए क्योंकि गांधी जयंती है, तो निश्चित तौर पर ऑफर, ऑफर आ सकता है अगर आप लोग Bihar महापैक लेना चाहते हैं। लेकिन ध्यान रखिए उन बच्चों ने जिन्होंने गलती से महापैक ज्वाइन किया, अब दोबारा महापैक ऐसा नहीं मिलेगा, वो गलती से हुआ है तो उसके लिए रेक्टिफिकेशन के लिए कुछ चीज़ें की जाएंगी, ठीक है। चलिए तो स्टेट एग्जाम्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ देखिए Bihar लिखा है सबसे पहले, और Bihar महापैक, बीपीएससी, ये सारी चीज़ें लिखी हुई। यहाँ लिखा है Bihar शिक्षक भर्ती, इस पर क्लिक करिएगा। जब आप Bihar शिक्षक भर्ती पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पहला ही बैच टीजीटी का दिखाई दे जाएगा, म्यूजिक, ठीक है। आगे जब स्क्रॉल करेंगे तो और पीजीटी वाला बैच भी आपको दिख जाएगा। ये टीजीटी का बैच है, पीजीटी का भी सेम ऐसा ही बैच है। ये महापैक है। अगर आप महापैक ज्वाइन करना चाहते हैं तो थोड़ा रुकिएगा, अभी ज्वाइन मत करिएगा। लेकिन अगर आप टीजीटी का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करिएगा। टीजीटी के जो बैच पर जब आप क्लिक करेंगे तो ऐसे करके आपको बैच खुलकर दिखाई देगा, ठीक है। ये आपको बैच दिखाई देगा। इसमें 500 सीट्स हैं, जिसमें से लगभग लगभग सीट्स भरने वाली हैं, क्योंकि तेज़ी से सीट्स भर रही हैं। बच्चों को शायद इससे पहले हो सकता है क्लासेस नहीं अवेल हो पा रही हूँ अच्छी जगह से। तो इसमें आपको 300 घंटे से ज़्यादा की क्लासेस मिलेंगी, सारे सब्जेक्ट की क्लासेस मिलेंगी, चाहे वो लैंग्वेज पेपर हो, चाहे वो आपका रीजनिंग हो, मैथ्स हो, जीके जीएस हो, करंट अफेयर्स हो, और म्यूज़िक के लिए तो मैं आपके सामने खड़ी ही हूँ, ठीक है। तो ये आप जुड़ेंगे कैसे मैं बता रही हूँ। बाय नाउ के ऑप्शन पर जाइएगा, यहाँ आपको एंटर कूपन कोड लिखा होगा, तो इसमें आप अगर मेरा टीचिंग कोड यानी कि मेरा मेंटोरशिप कोड डालते हैं तो निश्चित तौर पर आपको इसका लाभ मिलेगा, मुझसे जुड़ने का मौका मिल जाएगा। तो यहाँ आप मेरा टीचिंग कोड डालेंगे वाई सात सौ चालीस। जैसे ही आप वाई सात सौ चालीस, वाई सेवन फोर ज़ीरो अप्लाई करेंगे, अप्लाई करते ही अठारह सौ उनतालीस में आपको दिख जाएगा, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को बता दिया है कि मेरा टीचिंग कोड क्या है, यानी कि अगर आप मुझसे जुड़ रहे हैं, अगर आप वाई सात सौ चालीस से जुड़ रहे हैं मतलब आप मुझसे जुड़ रहे हैं, तो आपको अलग से जुड़ने की ज़रूरत नहीं है। आपकी सारी स्टडी मटेरियल की जिम्मेदारी जो चीज़ें हैं वो मेरे हाथ में होंगी, मतलब कि संगीत के लिए। महापैक में क्या है, महापैक में गौतम आपको अलग अलग टीजीटी, पीजीटी या अगर आप सिक्स टू एट की तैयारी कर रहे हैं तो सारे बैचेस अलग अलग ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। महापैक में आपको सब मिलेगा, ठीक है। महापैक में आपको अलग से कोई भी बैच एक एक करके ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे तो आपको काफ़ी ज़्यादा अमाउंट देना पड़ेगा, बेहतर है आप वो ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। एस्टेट की तरह टीचिंग एप्टीट्यूड भी नहीं, एस्टेट में बीपीएससी में टीचिंग एप्टीट्यूड हो सकता है, मैं पूरी तरीके से इसके बारे में श्योर नहीं हूँ। महापैक कब कन्वर्ट होगा वो हो जाएगा रुपेश, उसकी चिंता मत करो, मैं उसकी जानकारी पहले ही आप लोगों को दे चुकी हूँ कि आपको उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए तो मिलेंगे अब अपने नियत समय पर मिलेंगे, आप सभी को समय तो मालूम ही है, ठीक है।
आरजीएफ ट्यूटोरियल जी, मुझे पता है कब शुरू करना है बैच, उसके लिए बिल्कुल परेशान मत होइए, मैं समय पर बैच शुरू करूंगी। हाँ ये ज़रूर है कि अगर एक बार सीट्स फुल हुई तो फिर आप लोगों को सीट नहीं मिलेगी बैच में, बस एक इसीलिए समस्या है। और अगर आप देरी करते हैं तो निश्चित तौर पर उसका नुकसान आपको भुगतना पड़ेगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं है रवीश, आप पीजीटी में हैं तो पीजीटी का बैच ज्वाइन कर सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। चलिए सुमन चिंता मत करो, अगर आप सुबह आपका स्कूल रहता है तो उसके लिए भी समस्या में पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एस्टेट नहीं किया है, प्रभाकर की डिग्री है तो बीपीएससी शिक्षक भर्ती का। मृदुल अगर एस्टेट नहीं मांगा गया तो निश्चित तौर पर भर पाएंगे आप, ठीक है। चलिए नौ पंद्रह वाला वीडियो, हाँ मैं नौ पंद्रह वाला वीडियो के बारे में बता देती हूँ आप लोगों को, उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। देखिए करना क्या है, आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे, यूट्यूब पर सर्च करिएगा Bihar Adda247। क्या सर्च करेंगे आप यहाँ पर, यहाँ सर्च करेंगे आप Bihar Adda247, ठीक है। Bihar Adda247 जैसे ही आप सर्च करेंगे पहला ही विकल्प खुल के आएगा, उस विकल्प पर क्लिक करिएगा, ठीक है। मैं बता रही हूँ कैसे आप लोग क्लास ढूंढेंगे। जब आप क्लास ढूंढेंगे तो कैसे, होम पर जाइएगा। जब होम पर जाएंगे तो आपको होम पर जब नीचे जाएंगे, ये देखिए ये लिखा है एसएससी इंटर लेवल, और एसएससी इंटर लेवल से आगे बढ़ेंगे तो Bihar एसएससी इंटर लेवल के बाद ये शिक्षक भर्ती लिखा है। ये देखिए सारी, ये व्यू फुल प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो आपको सारी की सारी वीडियोस यहाँ पर मिल जाएंगी। एस्टेट की वीडियोस भी इसमें ही पढ़ी हैं, जिसमें मैंने थ्योरी भी पढ़ाई हुई है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसके बारे में आपको बिल्कुल मिल जाएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल रवीश, पीजीटी में मैं ही पढ़ाऊंगी, टीजीटी पीजीटी दोनों मैं ही पढ़ाऊंगी, संगीत आपको मैं ही पढ़ाऊंगी, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। अच्छा ऐप पे क्लास नहीं मिल रही हैं, यूट्यूब पर मिलती हैं। सरगम ताल जी रुक जाइए, धैर्य रखिए, बिल्कुल मिलेगी, धैर्य रखिए, वो भी मिलेगी, ठीक है। चलिए तो ये हो जाएंगी आपकी क्लासेस ऐसे ढूंढनी है। और जो मैं नौ पंद्रह पर या शाम को या सुबह में जो अलग से मैं स्पेशल क्लासेस लेती हूँ उसके बारे में बता रही हूँ कैसे आप लोग स्पेशल क्लासेस देखेंगे, तो उसके लिए लाइव पर जाइएगा। जब आप लाइव पे जाएंगे तो यहाँ आपको बहुत सारे लाइव दिखाई देते हैं, है ना। जब आप लाइव पर नीचे बढ़ेंगे तो आज का सेशन आपको दिखाई दे जाएगा। आ, जैसे कि आज के सेशन के बारे में मैं बात करूं, आपका आज का जो सेशन मैंने नौ बजकर पंद्रह मिनट पर लिया है, आ, ये रहा, ठीक है, ये रहा। देखिए क्या है काकू, ये रहा। मैं इसके विषय में बता देती हूँ अच्छे से, ठीक है।
देखिए ये रहा, क्या है काकू, ठीक है। तो आप आसानी से ढूंढ सकते हैं इसको। अगर आपको ये क्लास नहीं मिलती है तो एक बार फिर से मैं बता दूंगी कल, और आप लाइव में इसको ढूंढ सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे आप सभी को कल, फिर मिलेंगे कल नौ बजकर पंद्रह मिनट पर फिर आऊँगी मैं आप सभी लोगों के सामने। और कल बहुत विशेष चीज़ है, कल की पीडीएफ मत छोड़िएगा, कल की नौ बजकर पंद्रह मिनट की सुबह की क्लास मत छोड़िएगा। बस क्या करना है, अगर आपको क्लास नहीं मिलती है, नहीं मॉर्निंग वाली रोज़ नहीं लेती हूँ, मॉर्निंग वाली स्पेशल क्लास है, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस एक काम करिएगा, जैसे आप क्लास देख रहे हैं तो नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए क्लास का ना। जैसे मान लीजिए मैं एक ही क्लास की बात कर लूँ, यही क्लास है, यहाँ नोटिफिकेशन दिया होता है ना, आप नोटिफिकेशन, जैसे कि यहाँ तो अभी क्लास, जैसे ये वाली क्लास है, इसमें आप क्या करेंगे, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन इनकी मिलती रहे, ठीक है। बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। चलिए अब मिलेंगे कल, आप सभी प्यारे प्यारे साथियों को नमस्कार।